क्या कभी आपने कोई मूवी देखने थिएटर में गए हो और उसको आधी छोड़कर उठ गए हो? फ़र्ज़ कीजिए अगर आप ऐसा करें, आप कोई मूवी देखने जाते हो, इंटरवल होता है और आप आधे में से उठ जाते हो, all right. Now tell me this कि क्या आपको उस मूवी की एंडिंग पता चलेगी? नहीं पता चलेगी। अगर आपको उसकी एंडिंग नहीं पता है तो आपका ब्रेन क्या करेगा, उस एंडिंग को फिल करने लगेगा। उसका जो सेकंड हाफ है मूवी का, उसको अपने आप से कुछ ना कुछ दिमाग में क्रिएट करने लगेगा कि हो सकता है कि एंड में, अ, हीरो सबको मार देगा या हीरो जीत जाएगा या उसको उसकी जो हीरोइन है, जो एक्ट्रेस है, वो उसको मिल जाएगी, उसका प्यार उसको मिल जाएगा या वो दुश्मनों को ख़त्म कर देगा, समथिंग लाइक that. वो कहीं ना कहीं से गैप्स फिल करने की कोशिश करेगा आपका ब्रेन, ऑल राइट। लेकिन एग्जैक्टली क्या हुआ ये आप कभी नहीं जान पाओगे। You can guess but you can not always assure that your guess is absolutely correct. यही होता है OCD माइंड के साथ भी। एक स्टोरी शुरू होती है दिमाग में, ट्रिगर होता है, थॉट बनता है और आप क्या करते हो, बीच थॉट में उसको अवॉइड करना शुरू कर देते हो, फियर से भागते हो, कंपल्शन करते हो, उसको बीच में मैनुअली बंद कर देते हो। अब आपने जब वो बंद कर दिया थॉट, एंग्जाइटी जीरो से शुरू हुई थी, हंड्रेड तक गई, हंड्रेड पे आप भाग गए, आपने एग्जिट कर लिया थॉट से। कैसे एग्जिट किया? कंपल्शन करके, हैंड वॉशिंग करके, प्रे करके, मन में कुछ शब्द बोल के, किसी चीज़ को छू के, कोई एक्शन करके आपने उसके एग्जिट कर लिया। एग्जिट करते ही आपको तसल्ली तो हो गई कि ओ फाइन, हॉरर मूवी थी, मैं भाग गया। लेकिन आपको ये बात समझ नहीं आएगी, आपका ब्रेन कभी भी ये नहीं समझेगा कि एंड में हुआ क्या। और वो जो हाफ, जो second half of the movie है, जिसको आपने नहीं देखने दिया खुद को, उस सेकंड हाफ में आपका OCD बहुत सारी भयानक कंक्लूसिव स्टोरीज डाल देगा कि देखा तुम बच गए, नहीं तो एंड में ये हो सकता था, वो हो सकता था, बहुत बुरा हो सकता था, तुमने बचा लिया खुद को और अपने लव्ड वंस को, अपनी फैमिली को, अपने फ्रेंड्स को। एक्चुअली में उस मूवी का एंड इतना कैटास्ट्रॉफिक था ही नहीं और कभी भी नहीं हो सकता, क्योंकि वो मूवीज तुम्हारी अपनी मूवी नहीं है सिर्फ। ऐसी मूवी तुम्हारी ज़िंदगी में पहले बहुत बार घटी है और यकीन मानना कि मेरी मू-, मेरी ज़िंदगी में, तुम्हारे घर वालों की ज़िंदगी में, सबकी ज़िंदगी में वही सिमिलर स्टोरीज हज़ारों बार रिपीट हो चुकी है, लेकिन बाकियों को उस एंड से डर नहीं लगता। तुम्हें लगता है क्योंकि तुम सेकंड हाफ को देख ही नहीं पा रहे हो, अपने आप को मौका नहीं दे रहे हो सेकंड हाफ को देखने का। तो प्लीज़ अपने आप को मौका दो, मूवी को पूरा देखो। मूवी का यहाँ पे जो मैं रेफरेंस ले रहा हूँ, इसका मतलब है कि आपका थॉट, आपके थॉट की जो स्टोरी आपके दिमाग में बिल्डअप हुई है, उसको पूरा तो देखो एक बार, एक बार तो एंडिंग देखो। एंडिंग देखो ताकि आपके ब्रेन को मौका मिले समझने का कि एंडिंग इतनी भयानक नहीं है, इतनी क्या भयानक ही नहीं है। आप जब ये देख लोगे उसके बाद से आपका फियर डिमिनिश होना शुरू हो जाएगा और थॉट्स भी आने बंद हो जाएंगे, क्योंकि वो इरेलीवेंट हो जाएगा। जिस मूवी की एंडिंग ब्रेन को पता होती है वो मूवी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं लगती, लेकिन जहां पर आपको एंडिंग नहीं पता होती, वहाँ पे आपका मन बार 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 करता है कि उसको दोबारा देखें, उसको रिविजिट करें, बार बार वही थॉट्स, बार बार वही थॉट्स। सपोज लास्ट एग्जांपल देता हूँ, कोई आप सीरीज देख रहे हो और आपने एक एपिसोड देख लिया, आप रुक पाते हो? नहीं रुक पाते ना, आपको दूसरा एपिसोड देखने का मन करता है, फिर तीसरा, फिर चौथा। क्यों ऐसा हो रहा है आपके साथ? क्योंकि एंडिंग पे क्लोजर नहीं मिला, आपने एंडिंग नहीं देखी तो उस स्टोरी को दोबारा दिमाग में घूमने का मौका मिल रहा है, बार बार मन करेगा। मान लो आपने एक एपिसोड देख के बंद भी कर लिया, आपके ब्रेन में चलता रहेगा यार अगले एपिसोड में क्या हुआ, अब अगले एपिसोड में क्या होगा। You will keep revisiting that thought and same happens with OCD. तो अगर आप चाहते हो OCD बंद हो जाए तो इस स्टोरी को एक बार कंप्लीट होने दो, कंप्लीट होते ही आपका ब्रेन इसको क्लोजर दे देगा और कंप्लीट होगी और कुछ भयानक आपके साथ नहीं घटेगा, इस बात की गारंटी है, क्योंकि ये स्टोरी आप पहले ज़िंदगी में कई बार देख चुके हो। यही सेम स्टोरी आपके घर वालों के साथ, दोस्तों के साथ, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ होती रहती है and nothing happens to anyone except you because you are exiting the theatre in between. So interval के बाद उठो मत, पूरी एंडिंग तक देखो, अपने ब्रेन को मौका दो एक्सपीरियंस करने का, and that's how your thoughts will be irrelevant and will be gone. ज़्यादा हेल्प चाहते हो तो आप कॉन्टैक्ट करिए नीचे कमेंट करके, and I would love to help you all to overcome and recover from your obsessive compulsive disorder. धन्यवाद।